क्या Salman Khan बिग बॉस के शो में एज अ होस्ट तो ठीक है, लेकिन एज अ मेंटोर सही नहीं है? क्या Salman Khan कंटेस्टेंट्स को डराने की कोशिश कर रहे हैं? उनके Career का हवाला देकर कि तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारा Career कहीं नहीं जाने वाला? वेल ऐसा ही कुछ वाकया बिग बॉस के लेटेस्ट एपिसोड में देखने को मिला। Salman Khan वीकेंड के वार पर आए थे, काफ़ी सारी एंटरटेनिंग बातें भी की, लेकिन इसी बीच कंटेस्टेंट्स के बीच जो चल रहे झगड़े थे उसके बीच में Salman Khan ने अपनी टिप्पणी दी और सलमान की इसी टिप्पणी पर एक एक्ट्रेस उन पर भड़की है और कहा है कि इस तरीके से लोगों को डिस्करेज मत करो, शो होस्ट कर रहे हो तो। आपको बता दें कि प्रतीक सहजपाल के साथ Salman Khan उलझते नजर आए। प्रतीक सहजपाल को Salman Khan समझाते समझाते कुछ ऐसा बोल गए जिसके बाद Salman Khan को काफी क्रिटिसाइज किया जा रहा है। एक्चुअली Salman Khan ने प्रतीक से कहा, अगर आपकी माँ आपकी बहन बाथरूम में होती तब भी आप ऐसा करते क्या? ये गेम जो है ये माँ और बहन के बारे में नहीं है। विधि चाहती तो आपकी धज्जियां उड़ा देती और मैं होता तो मैं आपकी माँ। इसके आगे Salman Khan रुक जाते हैं और सलमान के इसी बात के लिए कहा जा रहा है कि शो पर ना सिर्फ Salman Khan ने गाली दी बल्कि प्रतीक को भी बहुत डीमोरलाइज किया, क्योंकि गेम के दौरान प्रतीक और जो साथ में कंटेस्टेंट थी दोनों की उतनी ही गलती थी। ऐसे में सलमान का सिर्फ प्रतीक को डांटना और इस तरीके से गाली वाले शब्द यूज करना, Gauhar खान Salman Khan पर भड़क उठी। Gauhar खान ने आज एक ट्वीट किया जिसमें सलमान का नाम लिए बिना उन्हें स्लैम किया। Gauhar ने कहा, गलती तो सबसे होती है, लेकिन किसी के Career के बारे में ये कह देना कि तेरा Career खत्म हो गया है, तू बस एक रियलिटी शो से दूसरे रियलिटी शो में कूदता रहेगा, ये शब्द किसी यंग माइंड के लिए कितने डिस्करेजिंग हो सकते हैं। इसके अलावा Gauhar ने ये भी कहा कि मैं मानती हूँ कि प्रतीक कुछ ज़्यादा ही एग्रेसिव है, बट टाइम के साथ हो सकता है वो अपनी हैबिट्स में कुछ चेंजेस लाए। तो कुछ इस तरीके से Salman Khan का नाम लिए बिना Gauhar ने सलमान को बुरी तरीके से स्लैम किया है प्रतीक को डिस्करेज करने के लिए।